Namaskar Dosto, आप देख रहे हैं Technical Sagar यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है अभिषेक सागर और आज हम बात करने वाले हैं इंडिया के gps सिस्टम के बारे में। जी हाँ, अभी तक आप जो अपने फ़ोन में gps सिस्टम इस्तेमाल कर रहे थे, ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम, तो जो रास्ता देखने के लिए कहाँ पर जाना है आपको, मैप आपके गूगल मैप में आप देखते थे आपकी करंट लोकेशन क्या है। ये मुझे याद है 2011-12 में ही बहुत ज़्यादा कमर्शलाइज हुआ था, लोगों तक ऐसे फ़ोन आए थे जिसमें gps हुआ करता था, तो लोग ना चाहते हुए भी अपनी गली गलियों में घूमा करते थे फ़ोन लेके। मैं भी घूमा करता था जिसमें नेविगेशन एक ब्लू रंग की डॉट हुआ करती थी और जब भी हम किसी भी गली में जाते थे तो वो हमारे साथ मूव करती थी। काफ़ी अच्छी चीज़ है, सैटेलाइट से काम करता है। ये कैसे काम करती है इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बहुत पहले बनाई थी जब मैंने अपने चैनल को शुरू किया था। आज हम बात करने वाले इंडिया के पास क्या आया और अब हम हमें क्या इससे फायदे होने वाले हैं। ठीक है, अभी जो हमारे पास आया है Indian regional navigation satellite system, ठीक है, Indian regional navigation satellite system, ये हमारा खुद का gps सिस्टम आप कह सकते हो। सेवन सैटेलाइट्स हैं इसमें, ऑर्बिट में लॉन्च कर दी गई हैं और कैसे काम करेगा, और दो बैकअप सैटेलाइट्स ग्राउंड पर रखी गई हैं। अब वो पता सैटेलाइट से काम करता है ये, सिग्नल्स भेजे गए, आने में कितना टाइम लगा, उससे जो सारी सैटेलाइट कोऑर्डिनेशन करके आपकी लोकेशन बताती है कि आप कहाँ पर हैं। जब कारगिल वॉर हुई थी तो जब भी कोई मिलिट्री ऑपरेशंस होते हैं, मिसाइल दागनी हो, मिलिट्री ऑपरेशन कोई भी होते हैं, तो उसके लिए हमें gps की मदद लेनी पड़ती है। जैसे अगर कहीं पे मिसाइल दागनी है, कहीं पे हमारी किसी सेना की कोई टुकड़ी कहीं पर है, उसकी लोकेशन क्या है वो देखना पड़ेगा ना, क्योंकि वो तो भैया शहर में ही नहीं करते हम लोग, वो तो जंगल में, पहाड़ों में, रेतों में उनके ऑपरेशन तो जगह जगह होते रहते हैं। ऐसे में अगर कुछ प्रॉब्लम है, उनकी लोकेशन देखनी है, उनके पास फूड सप्लाई पहुंचानी है, उनके पास एमुनेशन पहुंचानी है, तो उसके लिए उनकी लोकेशन पता होना जरूरी है। रेगिस्तान में हमारे सैनिक पंद्रह इधर पे लड़ रहे हैं, हमें उनकी लोकेशन पता है क्योंकि उनके पास gps सिस्टम है। तो अगर हमारे देश की लड़ाई ऐसे देश से हो जाए जिसका gps सिस्टम हम यूज कर रहे हैं, ऐसे केस में वो आपको gps फैसिलिटी क्यों देगा? क्यों देगा? अगर वो देगा तो उसी का नुकसान है ना, हम जीत जाएंगे, हम एमुनेशन टाइम पर अपने सैनिकों को दे पाएंगे, टाइम पर फूड फूड सप्लाई दे पाएंगे, क्योंकि बिना खाने के सेना लड़ नहीं सकती, सीधी सी बात। तो इसीलिए हमें खुद का gps सिस्टम बनाना था और हमने बना लिया। अब ये हमारे देश को तो कवर करेगा ही, आसपास की कंट्रीज को भी कवर करने की क्षमता रखता है। कितना 1500 का रेडियस है इसका, 1500 मील का कितने का रेडियस है, अभी और बढ़ा रहे हैं इसको। तो जो gps सिस्टम है जो भी अमेरिका का है, उसमें ग्लोबल जो भी ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम जो भी है, वो अब शायद आगे चलकर इंडिया में हम मिलिट्री ऑपरेशन के लिए कम से कम ना इस्तेमाल करें, क्योंकि जो मिलिट्री ऑपरेशंस होते हैं, जो सेना की कार्रवाई होती है, वो हर किसी को नहीं बताई जा सकती। और जो सेना इस्तेमाल करती है gps, उसका प्रिसीजन मतलब उसका जो एक्यूरेसी होती है वो एक कमर्शियल gps से अलग होती है। अभी जो हम यूज़ कर रहे हैं कमर्शियल gps जो यूज़ कर रहे हैं, उसकी जो एक्यूरेसी होती है 20 मीटर, 30 मीटर, 40 मीटर तक होती है नॉर्मल सेलफोन्स में अगर आप यूज़ करते हैं तो। लेकिन हमारी जो इंडियन सैटेलाइट से जो इस्तेमाल किए गए जो gps आ रहा है, जो इसको नाविक का नाम दिया गया है, नाविक, सेलर, क्योंकि हमारे यहाँ भारत में जो हमारे प्रधानमंत्री वो कहते हैं कि, या ये सही बात भी है कि जो नाविक हुआ करते हैं नाव पे, वो सूरज, तारे, इन सबको देख कर बहुत पहले से, प्राचीन काल से ही लोगों को दिशा दिखाते हुए आ रहे हैं। तो इसीलिए इस सिस्टम का नाम, इस पूरे प्रोजेक्ट का नाम नाविक रखा गया है। इसकी जो सैटेलाइट है हाल ही में लॉन्च की गई है, लास्ट वाली सैटेलाइट सक्सेसफुल लॉन्च हो गया उसका। ग्राउंड सैटेलाइट भी बैकअप पे रखी गई है, इन केस अगर कोई वहाँ की सैटेलाइट काम ना करे तो ग्राउंड के लिए हमारे पास वो सैटेलाइट, मतलब जो टावर्स वगैरह हैं, जो वो सिस्टम रहेगा। तो ये है पूरा केस। अब हमारे मिलिट्री ऑपरेशन के लिए हमारी खुद की सैटेलाइट यूज हो सकेगी और कमर्शियल यूज के लिए भी इसको अलाउ कर दिया गया। मतलब अब आप अपने फ़ोन में अगर कोई gps वगैरह इस्तेमाल करोगे तो वो इंडियन gps होगा, जिसकी एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा होगी, इंडिया के लिए बना होगा। आपातकालीन में अगर डिजास्टर कुछ हो जाता है या कुछ भी हो जाता है तो हमें किसी और की टेक्नोलॉजी पर निर्भर होने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि आप जानते हो इंडिया तो सॉफ्टवेयर का हब है, हमारे यहाँ प्रोग्रामर्स बहुत सारे हैं। तो isro ने ये चीज़ कर दिखाई है, बहुत ही गर्व की बात है। आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए आ गए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.